गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं हूं T S Meena, T S academy पे आपका स्वागत है। ठीक, तो चलो आज का अगला पार्ट, पार्ट थ्री लेके फिर प्रेजेंट हुए ना। तो पार्ट वन में मैंने क्या वर्गमूल और इसका रूट निकालना सिखाया था, फिर पार्ट टू में क्या पढ़ाया, घनमूल और अपने क्यूब निकालना सिखाया। ठीक, अब पार्ट थ्री, इसमें अपन miscellaneous क्वेश्चन समझाएंगे, मतलब विविध प्रकार के क्वेश्चन होंगे। कल जो अपन ने पढ़ा था वो एक पूर्ण संख्या का निकाला था। जैसे अपन ने घनमूल आठ का घनमूल निकाला था, इसमें क्या बना था, जैसे दो गुणी दो गुणी दो, ठीक, यानी तीन का जोड़ा बनाना सिखाया था घनमूल में। ठीक है, इस घनमूल में तीन के जोड़े बना था, इस तीन का जोड़ा बनेगा तो एक बाहर आ जाएगा, यानी आठ का क्यूब कितने, आठ का घनमूल कितना निकलेगा, दो। ठीक वैसे ही मैंने जैसे इस सोलह का मैंने स्क्वायर निकालना सिखाया था। ठीक है, इसका कितना निकाला, वर्गमूल निकालना सिखाया था, वर्गमूल कितना होगा, चार गुणित चार। ठीक, तो दो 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 के जोड़े जिसमें से एक बाहर आ जाएगा। अब ये मैंने पार्ट वन और टू में अच्छे से समझा दिया था। ठीक, अब अपन क्या करेंगे कि अपन ऐसी संख्या निकालेंगे जिसका जोड़ा ही नहीं बने। जैसे अपन ने ले लिया है रूट थर्ड, क्या रूट थर्ड का कोई सा जोड़ा बनेगा? रूट थर्ड को ज़्यादा से ज़्यादा अपन लिख सकते हैं थ्री इंटू वन, तो क्या ये जोड़ा पूर्ण बन रहा? ये जोड़ा नहीं बन रहा। ठीक, तो अब ऐसी संख्या जिसका जोड़ा नहीं बने, जिसका वर्गमूल नहीं निकले या जिसका घनमूल नहीं निकले, उसके लिए एक अलग से प्रोसेस है। इस तीन को लिखने का तरीका अलग होता है। जैसे अब अपन क्या करेंगे, तीन का अगर वर्गमूल निकालना है, सॉरी तीन का रूट निकालना है, तो तीन का रूट कैसे निकालेंगे? तीन को लिखने का तरीका थोड़ा अलग, अपने को अलग से सोचना पड़ेगा। तीन को लिखने के लिए अपने को ऐसी संख्या ढूंढनी है जो इसके पास में या तो इससे ज़्यादा या कम, जो इसके स्क्वायर के करीब हो, जो ऐसी संख्या ढूंढनी है जो इसके वर्ग के आसपास हो। ठीक है, तो इससे एक बड़ी संख्या लूँ तो कितनी आएगी मेरे पास, चार, भाई चार आ जाएंगे। इससे बड़ी संख्या कौन सी, चार, जो कि दो का स्क्वायर होगी। तो इस तीन को मैं ऐसे लिख सकता हूँ रूट चार माइनस वन, ऐसे लिख सकता हूँ। ये तरीका बिल्कुल गलत है, लिखने का तरीका तो कोई भी बंदा बोल देगा सर ये गलत है, लेकिन इसको अगर रूट थ्री का मान निकालने के लिए इसको इस फॉर्म में लिखना ही पड़ेगा। ठीक, ठीक है, तो मैं यहाँ कैसे लिख सकता हूँ, तो मैं कैसे लिख सकता हूँ, इस रूट, रूट फोर है तो इससे दो गुणी दो यानी एक जोड़ा बनेगा, दो बाहर आ जाएगा, ये दो बाहर आ गया और माइनस वन, इसको ऐसे लिख सकते हैं। अब जो एक आ रहा इसके बटे में ये वाली जो संख्या है, चाहे यह कोई सी भी हो, इस संख्या का दुगुना करके इसके बटे में डिवाइड कर देते हैं। ठीक, तो दो दूना चार। ठीक, अब कैसे निकालेंगे, दो माइनस ऐसा। ठीक, अब क्या करेंगे, इस चार का इसमें डिवाइड कर दूं, कितना आएगा पॉइंट में कितना बनेगा, अगर यहाँ जीरो लगा दूंगा तो चार, तो कितना हो गया, सॉरी दस, तो चार दूना आठ, दो बचा, चारों पाँचों बीस। अब इसमें से कितने, दो में से अगर पॉइंट टू फाइव गया तो यह हो जाएगा पॉइंट वन सेवन फाइव। ठीक, तो रूट थ्री की वैल्यू कितनी आएगी, point sorry one point seven five, ये है रूट रूट थ्री की वैल्यू, ठीक है। ये तो बचपन में पढ़ रखा है, रूट थ्री की value one point seven three two ये होता है, ये निकालते हैं, ठीक है। लेकिन अपने को निकालना, अगर इसको अच्छे से निकालना है बिल्कुल बेसिक से, तो ये मेथड आपको यूज़ करनी पड़ेगी। ये यहाँ पर ये कंफ्यूज मत होना कि ये लिखने का तरीका गलत है। इस वैल्यू को अगर अपने को इस रूट थ्री का रूट थ्री का मान निकालने के लिए इस फॉर्म में अपने को लिखना ही पड़ेगा। रूट थ्री के पास या इससे छोटी या बड़ी कुछ ऐसी संख्या लेनी है जो स्क्वायर बन रही है, ठीक। तो अपने क्या तीन के पास कौन सी चार है, तो रूट फोर माइनस वन कर दिया, क्योंकि चार में से एक गए तो तीन, फिर वही बच जाएगी, ठीक है। ठीक है, तो इसका रूट कितना है, दो निकल गया, एक। अपन ने क्या किया, इस एक, अब एक के बटे में इस संख्या, यहाँ संख्या कोई सी भी आए, इसका दुगुना करके इस एक में डिवाइड करते हैं, ठीक, उसमें घटा देते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपन, ठीक। जैसे अब ये तो रूट थ्री, अपन क्या करते हैं, इससे थोड़ी बड़ी संख्या लेते हैं, रूट सेवन ले लेता हूँ। क्या ले लेता हूँ, रूट सेवन, ठीक। रूट सेवन मैंने क्या कहा था, रूट सेवन अगर अपन रूट निकालना चाहते हैं तो सेवन की वैल्यू, रूट सेवन की वैल्यू कैसे निकालेंगे, इसके पास कोई सी या तो वर्ग वाली होनी चाहिए, इससे बड़ी या छोटी, जो इसके आसपास जो वर्ग वाली हो। इससे बड़ी संख्या अगर लूँ तो नौ है, तो छोटी है तो चार है, वही वर्ग है। तो अगर चार होगी तो रूट फोर प्लस थ्री कर दो, और अगर इससे बड़ी है तो रूट नाइन माइनस टू कर दो, सात। देखो इसको लिखने का तरीका, ये मैंने इससे बड़ी ले ली, minus minus root nine minus two, ठीक, ऐसा है। रूट माइनस, अभी रूट का ये तरीका लिखने का तरीका गलत है, लेकिन रूट सेवन की वैल्यू निकालने के लिए अपने को ये लिखना पड़ेगा कि इससे बड़ी वाली संख्या कौन सी जो अपने पास पूरी तरह वर्गमूल निकल जाए, वो है संख्या नौ, ठीक ठीक है। अब क्या करते हैं अपन, इसका निकाला अपन ने रूट निकाला तो तीन निकला, माइनस ये दो अपॉन, मैंने क्या कहा था, इस संख्या का दुगुना करके इसमें डिवाइड करते हैं, तो इस संख्या का दुगुना कितना आएगा, छः, छः इसका डिवाइड कर दिया, ठीक। तो तीन माइनस ये आएगा, दो से कट जाएगा तो ये आएगा वन थर्ड, ठीक, वन थर्ड। अब अपन क्या करें, तीन का इसमें, तीन का इसमें मल्टीप्लाई करते हैं, फिर इसमें से एक घटा देते हैं क्योंकि माइनस बीच में बैठा है, तीन या नौ में दिया गया तो आठ अपॉन थ्री, फिर डिवाइड कर दो तो तीन दूना छः कितना, तीन दूना छः बचा कितना दो, तीन छंग अठारह, तीन छंग अठारह, यानी यह आएगा two point six seven, two point six seven, ये वैल्यू किसकी है, रूट सेवन की, ठीक। मैंने क्या कहा, ये तरीका तो लिखने का गलत है, लेकिन रूट सेवन की वैल्यू निकाल, निकाल, निकालने के लिए अपने को यही स्टेप बढ़ानी लिखनी पड़ेगी, यही स्टेप आपको लिखनी पड़ेगी, ठीक ठीक है। आगे देखो, रूट सेवन अपन को ना जो संख्या है जिसका पूरी तरह रूट नहीं निकल रहा है, ठीक है, जिसके जोड़े नहीं बन रहे हैं, उसको लिखने का यही तरीका है। उसके आसपास वाले कोई सी भी ऐसी संख्या ढूंढो जो वर्गमूल निकल जाए जिसका, ठीक। तो सात से बड़ी सात से बड़ी कौन सी, नौ है, नौ में से दो घटा दिया वही सात, ठीक है, ऐसा सोच लेना।
ठीक। अब आगे देखते हैं, इससे थोड़ी और बड़ी लूँ। अगर मैं चाहूँ कि रूट टेन की वैल्यू, रूट टेन की वैल्यू निकालूँ, मैंने वही प्रोसेस रूट टेन, ठीक है, ऐसी संख्या लो जो या तो इससे बड़ी हो या छोटी हो, वो फ़र्क नहीं पड़े, लेकिन इसके पास वाली हो जो वर्ग निकल जाए। तो इसके पास वाली कौन सी है, इसके पास वाली नौ है, तो रूट नाइन प्लस वन लिख सकता हूँ, ठीक है। इस, इसको क्या लिख सकता हूँ, root nine, root nine plus one, ठीक, ठीक है। अब इसका तो रूट निकलेगा तीन प्लस ये वन, और मैंने क्या कहा था, इस संख्या का, इस संख्या का इसमें दुगुना करके भाग लगाते हैं, तो तीन दूना छः, ठीक। तो ये कितना आएगा, छः तिया अट्ठारह ने एक, उन्नीस बाय छः, ठीक। अब इसमें भाग लगाओ, ये वैल्यू तो कितना आएगा, छः तिया अट्ठारह, कैरी कितना बचा वन, पॉइंट लगा दिया दस, छः एकम छः, कितना बचा चार, छः छः छत्तीस, फिर चार छः छः छत्तीस। तो अपन कैसे लिख सकते हैं, point one, three point one six, three point one seven, ठीक है। ये अगर यहाँ पे बार लग रहा है तो एक संख्या बढ़ा के इसमें बढ़ा दो, तो ये आएगा रूट टेन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री पॉइंट वन सेवन, ठीक है, कितनी आएगी, थ्री पॉइंट वन सेवन, ये टेन की वैल्यू, ठीक है। अगर मैं आगे एक एग्जाम्पल और ले लेता हूँ, ठीक है, आगे एग्जाम्पल और ले लेता हूँ, सॉरी वो वीडियो पॉज हो गया था मेरे से और मैंने एक, एक रूट थर्टीन वाला लेके समझा दिया, तो मैं इसको रिपीट कर देता हूँ, है ना, वो भूल गया था मैं, वीडियो पॉज हो गया था। देखो रूट तेरह का, रूट तेरह का वैल्यू, ठीक, अपने रूट तेरह की वैल्यू निकालना, तो मैंने क्या कहा था, तेरह के पास ऐसी संख्या ढूंढो जिसका वर्ग निकल जाए, तो तेरह के पास सोलह ऐसी संख्या जिसका वर्ग निकल जाए और एक नौ ऐसी वर्ग संख्या है, तो मैंने दोनों से लेके कर लिया, ठीक है। तो अपन ने सोलह से लेके किया, ठीक, तो सोलह माइनस थ्री लिख दिया मैंने, ठीक, तो तेरह आएगा, ठीक है। ये लिखने का तरीका मैंने पहले बता दिया, गलत है, लेकिन अगर रूट तेरह का वैल्यू निकालनी है तो अपने को इस फॉर्म में इसको लाना ही पड़ेगी, ठीक है, ठीक। तो रूट सोलह की वैल्यू कितनी आएगी, इसका वर्गमूल निकालूंगा तो चार माइनस तीन अपॉन इस तीन के बटे में इस संख्या का दुगुना करके लिखना पड़ेगा, ठीक, दुगुना करके लिख दिया। फिर आठ चौक बत्तीस में से तीन गया तो उनतीस बटा आठ, ठीक, इसमें डिवाइड कर दिया three point six two five, इसकी वैल्यू आ गई, यानी रूट तेरह की वैल्यू कितनी आई, थ्री पॉइंट सिक्स टू फाइव, ठीक। अब मैंने क्या किया कि चलो ठीक है, अब पहले तो मैंने बड़ी ले ली, अब मैंने सोचा कि मैं, मैं छोटी वाली से लेके कर लूँ, मतलब किसी भी जो तेरह के पास हो, या तो तुम नौ, नौ को लेके भी करोगे तो ही आंसर वही आएगा, और तुम सोलह को लेकर करोगे तो भी वही वैल्यू आएगी। देखो मैंने क्या किया, फिर दूसरा इस नौ को लेके कर लिया, तो रूट नाइन प्लस चार, नौ चार तेरह होता, ठीक है। इसका अंडर रूट निकाला तो तीन आया, इस चार अपॉन चार के अपॉन इस संख्या का दुगुना करके इसमें डिवाइड कर दिया, ठीक, ठीक है। तो थ्री प्लस इसको काट दिया टू बाई थर्ड, इसमें डिवाइड कर दिया, ठीक है, पॉइंट सिक्स सिक्स आया, ठीक, ठीक है। तो ये कितना आया, three plus point six seven, इसको जोड़ दिया थ्री पॉइंट सिक्स सेवन, ठीक, ठीक है।
आया यहाँ तक, बिल्कुल करेक्ट। चलो ठीक है, अब अगली प्रोसेस देखते हैं, अगली मेथड देखते हैं ना। ये मेथड मतलब जिस संख्या का वर्गमूल नहीं निकलेगा उसको इसी मेथड से करनी पड़ेगी आपको, ठीक ठीक है, आगे देखते हैं। देखो कुछ इसमें कुछ सीरीजें भी आती हैं, ठीक है, कुछ इसमें सीरीजें भी आती हैं। तो अपन देखते हैं, एक तो सिंपल सीरीज देखते हैं, एक दो सिंपल सीरीज देखते हैं। इसमें है जैसे अपने पास वैल्यू है रूट सिक्स प्लस ये root six plus root six, ठीक, और ये कहाँ तक जा रही है, अनंत तक जा रही है, ठीक। क्या है, root six plus root six plus root six, तो ये इनफाइनाइट तक जा रही है। देखो इसको लिखने का तरीका एक सिंपल मेथड भी है। जैसे ये क्या है इसके, तो मैंने क्या x बराबर मान लिया कि ये इसके बराबर, ये जो है इस x बराबर इसके हैं, ठीक। तो इसको सिक्स प्लस रूट एक्स ऐसे लिख सकता हूँ। भाई ये पूरी वैल्यू मैंने मान ली x के बराबर है, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ, ये भी देखिए इनफाइनाइट तक जा रही है, ऐसे लिख लिया। अब इसका स्क्वायर कर दो, एक्स स्क्वायर बराबर ये आएगा छः प्लस एक्स ऐसे आएगा, यानी एक्स का स्क्वायर माइनस एक्स फिर माइनस सिक्स बराबर ज़ीरो, ठीक। अब ऐसा मल्टीप्लाई करो, गुणा करो, ठीक है, ऐसा मल्टीप्लाई करो कि गुणा करो तो सिक्स आए और जोड़ो या घटाओ तो माइनस वन आए, तो मैंने लिख लिया है टू, फिर यहाँ क्या आएगा, अगर minus three x plus two x minus six x ऐसे लिख सकता हूँ। फिर अगर माइनस थ्री एक्स में से टू एक्स जाएगा तो माइनस वन ही बचेगा, यानी यहाँ पर एक्स कॉमन ले लिया, x minus three plus two common ले लिया, एक्स माइनस थ्री, ठीक। तो ये वैल्यू कितनी आई, x plus two x minus three, यानी एक्स बराबर बराबर नहीं होगा टू के और एक्स बराबर होगा थ्री के, यानी मेरा आंसर अगर इसका निकलेगा तो आंसर कितना आएगा, आंसर आएगा थ्री, एक्स बराबर थ्री। ये तो होगी लॉन्ग मेथड, ठीक है, जो बोर्ड एग्जाम के लिए। लेकिन अगर कंपटीशन के हिसाब से देखें, कंपटीशन के हिसाब से देखें तो अपने को इतना लंबा नहीं करना है, ठीक है। अपने को ये देखना है कि तीनों के बीच में क्या प्लस पॉजिटिव आ रहा है, ठीक है, क्या पॉजिटिव आ रहा है। जब अगर पॉजिटिव आए तो इसको ऐसा गुणनखंड करो कि दोनों का अंतर, ऐसा गुणनखंड करो, संख्या का ऐसा गुणन करो कि दोनों का अंतर, दोनों में डिफरेंस कितना है, दोनों का जो डिफरेंस है वो एक आ जाए, ठीक। तो मैंने छः का गुणनखंड किया दो गुणित तीन, ठीक, दोनों का अगर माइनस करूँगा, दोनों में डिफरेंस निकालूंगा तो कितना एक आएगा। तो जब इन दोनों का मैंने गुणनखंड निकाल लिया, दो गुणित तीन निकाला, तो अब क्या करते हैं, जब पॉजिटिव है, दोनों के बीच में पॉजिटिव है तो बड़ी संख्या अपना आंसर होगा, जो कि मैंने अभी यहाँ निकाला लॉन्ग मेथड से। अगर दोनों के बीच में पॉजिटिव आ रहा है तो संख्या कौन सी, बड़ी संख्या निकलेगी। अगर यहाँ पे नेगेटिव आता तो छोटी संख्या आपका आंसर होगा, ठीक है, छोटी संख्या आपका आंसर होगा। मैंने दोनों मेथड से समझा दिए। एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं अपन, एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं, ठीक ठीक है। देखो अब क्या बोल रहा है, कि रूट बीस माइनस फिर रूट बीस माइनस रूट बीस माइनस और ये डैश डैश चल रहा है इनफाइनाइट तक, ठीक, इनफाइनाइट तक चल रहा है। इसी में वही मेथड है भाई, वही सेम मेथड है। अगर एक्स बराबर मानो तो फिर यहाँ पे माइनस एक्स आ जाएगा, वही करके यही पूरी मेथड, खाली बस प्लस की जगह माइनस प्लस की जगह माइनस आ रहा है, बस वही यही मेथड। लेकिन मैंने क्या बताया कि अगर डिफरेंट वन आना चाहिए, जो मैंने बताया कि दोनों का अगर गुणनखंड करो डिफरेंट वन आए तो ये मेथड सोल्व होगी कि हाँ भाई कि पॉजिटिव आ रहा है तो बड़ी संख्या, नेगेटिव आ रहा है तो छोटी संख्या। अब यहाँ पर गुणनखंड किया मैंने तो कितना है चार गुणित पाँच, दोनों का डिफरेंट कितना है, डिफरेंट वन ही आ रहा है। अगर अंतर निकालो डिफरेंट कितना है वन, ठीक ठीक है। तो अब इसमें ये मेथड लागू होगी, यानी चार गुणित पाँच, मैंने क्या कहा था दोनों का गुणनखंड आ रहा है चार गुणित पाँच, ठीक। तो मैंने कहा था माइनस आए तो छोटी संख्या आपका आंसर होगा, और अगर पॉजिटिव आए तो बड़ी संख्या आपका आंसर होगा, ठीक है। अब यहाँ पे बीच में माइनस आ रहा था छोटी संख्या, आपका आंसर कितना होगा चार, ठीक है, ठीक। लेकिन यह जो ट्रिक जो यू, ये जो ये ट्रिक है ये यूज़ में कब आती है, जब आपका डिफरेंस सिर्फ वन हो, ठीक है। जो गुणनखंड बना रहे हैं आप, इन दोनों का अंतर एक हो तब जाके ये मेथड लगेगी, अदरवाइज ये मेथड यूज़ नहीं होगी, ठीक है, ठीक। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि ठीक है, इसी तरह कोई सी भी संख्या खाली डिफरेंट वन होना तब जाके मेथड लगेगी, ठीक ठीक है। अब आगे देखते हैं अपन, ठीक है, आगे देखते हैं। देखो अब अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन, क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि root seven plus root seven plus root seven plus infinite तक। पहले वाले क्वेश्चन में देखा था कि गुणनखंड बन रहा है, डिफरेंट वन आ रहा है तो सिंपल मेथड। अब जहाँ पर गुणनखंड नहीं बन रहा है, ठीक है, और पॉजिटिव है, तो इसके लिए एक फॉर्मूला यूज आता है और root four a plus one plus minus one by two. ये एक मेथड है जो गुणनखंड नहीं बन रहा है तो अपने को ये मेथड यूज़ में लेनी पड़ेगी, ठीक है। प्लस माइनस ये होगा four a plus minus four a plus one plus minus one upon two, ये मेथड यूज़ में आएगी। यानी ये जो संख्या दे रही वो ए की वैल्यू हो जाएगी, कैसे हो जाएगी अपन जैसे इसमें करो कितना हो जाएगा, अगर ये सेवन जो है या ए की वैल्यू इसमें पुट कर दो कितना आएगा, सात चौक अट्ठाईस, यानी चार गुणी सात प्लस वन और plus minus one upon two, ठीक ठीक है। ये है रूट में, ये है रूट में, ठीक। तो चार सात अट्ठाईस ने एक उनतीस, रूट में plus minus one by two. अब देखो अगर यहाँ पे पॉजिटिव आ रहा है, ठीक है, अगर क्वेश्चन में पॉजिटिव है तो यहाँ पे पॉजिटिव लेंगे, कैसा निकलेगा, ये निकलेगा रूट उनतीस, रूट उनतीस प्लस वन बाई टू, ठीक। अगर इसको सोल्व करना चाहो तो आगे करके देख लो। और ये कैसे निकलेगा वो अभी मैंने ऊपर बताया ना कि हाँ भाई इससे या तो जो वर्गमूल संख्या इसके पास आ रही उसको या तो पच्चीस को लेके कर लो या छत्तीस को लेके कर लो, उससे सोल्व हो जाएगा। अगर पूरा आ रहा है तो वहाँ तक, वरना यहाँ तक ही सोल्व कर दो, ठीक है, ठीक है।
अब देखो एक क्वेश्चन और इसी में का देख लेते हैं, एक क्वेश्चन और इसी में का देख लेते हैं, ठीक ठीक है। ये तो पॉजिटिव है, मैंने क्या कहा था, फोर है root four a plus one, ये है रूट में है ना, root four a plus one plus minus one by पूरे का टू, ठीक। अब यहाँ पे मैंने पॉजिटिव प्लस माइनस फोर, यहाँ पॉजिटिव इसलिए लिया क्योंकि यहाँ पर पॉजिटिव आ रहा था, यहाँ पे क्या आ रहा था, पॉजिटिव आ रहा था। जैसे अब अपन क्या करते हैं, नेगेटिव वाला लेते हैं, ग्यारह माइनस रूट ग्यारह माइनस रूट ग्यारह minus dash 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 infinite तक, ठीक ठीक है। तो वही फॉर्मूला क्या होगा, root four a plus one plus minus one by two, ऐसे करके। अब ए की वैल्यू कितनी है, फोर ए इलेवन, ए की वैल्यू इलेवन रख दो, ग्यारह चौक चवालीस प्लस वन, फिर ये root plus minus one by two, ठीक। इसको कैसे निकालेंगे, चवालीस ने एक रूट पैंतालीस रूट में, और अब देखो यहाँ पे, यहाँ वहाँ पे तो क्या था, पॉजिटिव था, इसीलिए अपने प्लस लिया यहाँ पे। अब यहाँ क्या है, बीच में नेगेटिव, तो यहाँ पे बस माइनस वन करके बाई टू कर दो, यह आपका आंसर। पैंतालीस को ऐसा करो, उनचास लेके कर लो, छत्तीस लेके कर लो, सोलह कर लो, उसके बाद में आपका आंसर करेक्ट। लेकिन यहाँ पे माइनस इसलिए क्योंकि इसमें माइनस है, यहाँ पे पॉजिटिव इसलिए क्योंकि यहाँ पर पॉजिटिव था, ठीक। ये मेथड भी सोल्व, समस्या सोल्व हो गई, ठीक है। अब आगे देखते हैं, ठीक। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, जैसे अब देखो दो मेथड तो ये कर ली, अब एक क्वेश्चन आता है, पहले तो प्लस माइनस आ रहा था, अब देखो root five root five root five root five ऐसे चल रहा है और ये जा रहा है इनफाइनाइट तक। कहाँ तक जा रहा है, इनफाइनाइट तक, ठीक। अब यहाँ से प्लस माइनस करके देख लिया, उसका फॉर्मूला आएगा four a plus four a plus one upon four a plus one plus minus one upon two. तो उसके तो था कि भाई प्लस माइनस आ रहा था तो फॉर्मूला लग रहा था, लेकिन इसमें तो कुछ नहीं लग रहा है भाई, इसमें तो ऐसा कुछ नहीं लग रहा। तो इसमें क्या करते हैं, इसमें करते हैं कि जब root five root five root five root five और ये इन्फाइनाइट तक जाएगा तो इसका आंसर फाइव ही आएगा। इसका आंसर कितना आएगा, फाइव ही आएगा। ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि देखो इसको भी सोल्व करके देखते हैं। जैसे अपन ने मान लिया कि ये संख्या x के बराबर पूरी, तो मैं क्या करूँगा, x बराबर रूट फाइव एक्स लिख दूंगा। भाई ये संख्या x के बराबर है, अगर मैं यहाँ से इसको हटा दूँ इसको तो ये x की वैल्यू तो आ रही, इसी प्रकार ये पूरी x की वैल्यू, तो अगर मैं इस पहले वाले को हटा दूँ तो ये x की वैल्यू है, ठीक। दोनों तरफ स्क्वायर कर दो, x का स्क्वायर ये कितना हो जाएगा, x, ठीक है, ठीक। अब अपन क्या करते हैं, इस x फाइव को इधर ले लेता हूँ, किधर, इधर, तो x square minus five x ये बराबर ज़ीरो के, ठीक, आई x square minus five x बराबर ज़ीरो के, ठीक ठीक। अगर मैं x कॉमन ले लेता हूँ तो x minus five बराबर आएगा ज़ीरो, यानी एक्स की वैल्यू एक तो ज़ीरो, एक्स की वैल्यू फाइव, ठीक। तो मैंने क्या कहा था, इसकी वैल्यू कितनी फाइव, यहाँ से भी फाइव, ठीक, ठीक है। अगर आप ये या तो इतना लंबा करके देख लो या डायरेक्ट अपने को याद रखना है कि रूट फाइव फिर root five root five root five infinite आए तो उसकी वैल्यू फाइव ही आएगी, ठीक। मैंने प्रूव करके बता दिया, एक्स की वैल्यू ज़ीरो, एक्स की वैल्यू फाइव, ठीक है, ठीक। अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे कि ये क्वेश्चन तो ये है, एक दूसरा क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ इस तरह से। जैसे अपन ने मान लिया कि ये रूट सिक्स, सॉरी एक सिक्स बाहर है, तो अब यूँ कर दूँ रूट फाइव, फिर यहाँ रूट फाइव, फिर यहाँ रूट फाइव, फिर यहाँ रूट फाइव, और ये जा रहा इनफाइनाइट तक। कहाँ तक जा रहा? इनफाइनाइट तक, ठीक। अब मैंने बताया था कि इसकी वैल्यू, चलो अभी यूँ मान लो कि चलो ये सिक्स नहीं है, तो इसकी वैल्यू कितनी आ रही थी फाइव, तो इसकी वैल्यू तो कितनी आएगी फाइव ही आएगी, तो five into six into five यानी इसकी वैल्यू आएगी थर्टी, ठीक है, ठीक। दोनों वैरायटी समझ में आ गई, ठीक है। अब अपन ऐसा करेंगे, कल से अगली दो वैरायटी और बची है, दोनों को भी लूँगा मैं, उसको भी अच्छे से डिफाइन करूँगा। आप ऐसा करना, इनको अच्छे से पढ़ो। तीन पार्ट हो गए आज, आज का तीसरा पार्ट है, बिल्कुल मैंने डिटेल से दिया है, बिल्कुल पाँचवीं अगर फिफ्थ क्लास का बंदा भी होगा तो वो भी अच्छे से इसको क्लियर से समझ लेगा, ठीक है। जो जो एग्जाम में सारे क्वेश्चन आ रहे हैं मैं इनके अलावा भी कराता जा रहा हूँ, क्योंकि मैं एक एक टॉपिक के कम से कम पाँच पाँच छः छः पार्ट कराता हूँ, बिल्कुल बेसिक लेवल से आप इसको पढ़िए, ठीक है, और कमेंट बॉक्स में डालिए, ठीक है। जो भी प्रॉब्लम है, किस प्रकार के क्वेश्चन, मैंने सारे एग्जाम कंपटीशन, सारी कंपटीशन को क्वालिफाई के लिए सारे क्वेश्चन अच्छे से समझा दिए हैं, और कल से फिर अगला पार्ट लेके आऊँगा। आज तीसरा पार्ट हो गया, ठीक है। तब तक के लिए thank you everyone. आप चैनल को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है, ठीक है।